नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार, नई दिल्ली से प्रकाशित अंग्रेजी साप्ताहिक ऑर्गेनाइजर वीकली में वरिष्ठ संवाददाता हूँ। आज इस अध्याय में हम समझने का प्रयास करेंगे कि न्यू मीडिया और विज्ञापन कितने प्रकार का होता है। न्यू मीडिया हमारे जीवन में बहुत तीव्र गति से प्रभावित कर रहा है। विज्ञापन हमारे जीवन के हर पहलू को प्रभावित करते हैं। किसी व्यक्ति, संस्था अथवा वस्तु के बारे में हम जो धारणा बनाते हैं वह कहीं न कहीं विज्ञापन से प्रभावित होती है। अखबार, टेलीविज़न, रेडियो जैसे माध्यमों के अलावा आजकल कंप्यूटर व मोबाइल फ़ोन की मदद से फेसबुक, ट्विटर, ब्लॉग, ईमेल तथा सोशल मीडिया के दूसरे स्रोत भी विज्ञापन हेतु इस्तेमाल हो रहे हैं। ये सभी माध्यम जूते चप्पल से लेकर टाई रुमाल, लिपस्टिक, पाउडर, नेल पॉलिश, माथे की बिंदिया, मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप आदि को लेकर हमारी पसंद को प्रभावित करते हैं। नमक जैसी आम इस्तेमाल की वस्तुएँ ही नहीं, व्यक्ति के मूल्य बोध और सौंदर्य बोध भी विज्ञापन से प्रभावित हो रहे हैं। इस वीडियो में हम न्यू मीडिया विज्ञापन के प्रकार समझने का प्रयास करेंगे। इंटरनेट की शुरुआत में विज्ञापनों की अनुमति नहीं थी। ऑनलाइन विज्ञापन का पहला प्रयोग ईमेल के माध्यम से मिलता है। ऑनलाइन बैनर विज्ञापन की शुरुआत 90 के दशक में उस समय प्रारंभ हुई जब वेब पेज मालिकों को लगा कि विज्ञापन से भी पैसा कमाना चाहिए। व्यावसायिक ऑनलाइन सर्विस प्रोडिगी ने अपने वेब पेज के नीचे शीर्ष प्रोडक्ट्स को प्रचारित करने के लिए बैनर्स प्रदर्शित किए। पहला क्लिक करने वाला web ad global network navigator ने उन्नीस सौ तिरानवे में सिलिकॉन वैली लॉ फर्म को बेचा। गो टू डॉट कॉम, जिसे 2001 में ओवरचुअर नाम दिया गया और 2003 में याहू ने इसे अधिग्रहित कर लिया। इसने उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहली बार सर्च एडवर्टाइजिंग कीवर्ड की नीलामी की। बाद में गूगल ने एडवर्ड्स नाम से सर्च एडवर्टाइजिंग प्रोग्राम की शुरुआत 2000 में की और 2002 में गुणवत्ता आधारित रैंकिंग आवंटन की शुरुआत की गई। इस प्रक्रिया के तहत सर्च विज्ञापनों को नीलामी कीमत यानी बिड प्राइस पर उपभोक्ताओं की पसंद के आधार पर अलग-अलग किया जाता है। मोबाइल फ़ोन आने के बाद विज्ञापनदाताओं ने मोबाइल एडवर्टाइजिंग का भी भरपूर फायदा उठाया। अब हम समझने का प्रयास करेंगे कि न्यू मीडिया विज्ञापन कितने प्रकार का होता है। न्यू मीडिया विज्ञापन को गहराई से समझने के लिए हमें इसके अलग-अलग प्रकारों को समझने की ज़रूरत है, जो इस प्रकार हैं। पहला है डिस्प्ले विज्ञापन, दूसरा है वेब बैनर व फ्रेम एड, तीसरा है पॉपअप व पॉप अंडर एड, चौथा है फ्लोटिंग एड, पांचवा है एक्सपेंडिंग एड, छठा है ट्रिक बैनर्स, सातवां है अंतरालीय विज्ञापन, आठवां है टेक्स्ट एड, नौवां है पेड सर्च, दसवां है सोशल मीडिया मार्केटिंग, ग्यारहवां है मोबाइल विज्ञापन, बारहवां है ईमेल विज्ञापन, तेरहवां है चैट एडवर्टाइजिंग, चौदहवां है ऑनलाइन क्लासिफाइड एडवर्टाइजिंग और पंद्रहवां है एफिलिएट मार्केटिंग और लास्ट है कंटेंट मार्केटिंग। अब हम समझेंगे डिस्प्ले विज्ञापन क्या होता है। आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर एक चित्र है, इसमें एक विज्ञापन सबसे ऊपर और एक साइड में विज्ञापन है। यहाँ लिखा हुआ these are display ads. Display विज्ञापन में लिखित संदेश तथा logo, animation, audio, video, photo तथा ग्राफिक आदि की मदद से तैयार किए जाते हैं। ऑनलाइन विज्ञापन प्रदाता अपने एड सर्वर की मदद से कुकीज तकनीक का सहारा लेते हैं। इस तकनीक की मदद से यह पता चल जाता है कि किस कंप्यूटर उपभोक्ता को कैसे विज्ञापन पसंद है और उपभोक्ता ने किस वेब पेज को नज़रअंदाज किया और किसे पसंद किया। विज्ञापन तैयार करने से पहले विज्ञापनदाता अलग-अलग वेबसाइटों पर विचरण करने वाले लोगों से संबंधित जानकारी एकत्र कराते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि यदि आपने अपना ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर किसी मॉल अथवा बाजार कंपनी को दे दिया तो कुछ दिन बाद ही उस पर अवांछित संदेश आने शुरू हो जाते हैं। वास्तव में एक कंपनी द्वारा एकत्र किया हुआ डाटा बाजार में कई लोगों के पास पहुंच जाता है। इस प्रकार संकलित किए गए डाटा को बिहेवियरल टारगेटिंग कहते हैं। चूँकि विज्ञापनदाता के पास उपभोक्ता से संबंधित पूरी जानकारी होती है, इसलिए उपभोक्ताओं की वेबसाइटों पर उपलब्ध विषय वस्तु से मिलते-जुलते विज्ञापन उन तक पहुंचाए जाते हैं। दूसरा प्रकार है वेब बैनर विज्ञापन। आप इस चित्र में देख रहे होंगे दो विज्ञापनों की तरफ इशारा किया गया है, संकेत किया गया है। ये इन इस प्रकार के विज्ञापनों को वेब बैनर विज्ञापन कहते हैं। वेब बैनर अथवा बैनर विज्ञापन विशेषतः ग्राफिक विज्ञापन होते हैं जो वेब पेज पर डिस्प्ले किए जाते हैं। ज़्यादातर बैनर विज्ञापन सेंट्रल एड सर्वर द्वारा प्रदान किए जाते हैं। वीडियो, ऑडियो, एनिमेशन तथा दूसरे प्रकार की तकनीक की मदद से बैनर एड को काफ़ी प्रभावशाली बना दिया जाता है। फ्रेम एड मुख्य रूप से बैनर एड से पहले प्रचलन में थे और वेबसाइट प्रकाशक इस प्रकार के विज्ञापनों हेतु वेब पेज पर एक खास स्थान सुरक्षित रखते हैं। अगला न्यू मीडिया विज्ञापन का प्रकार है पॉप अप व पॉप अंडर। ये बहुत पॉपुलर प्रकार है। आप कंप्यूटर या लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं तो आप देखते होंगे कि जैसे ही आप कोई अपना वेबसाइट पर कोई पेज खोलते हैं तो उस पर अचानक विज्ञापन आ जाता है। जैसे अचानक विज्ञापन आता है that is called pop up, यानी पॉप अप विज्ञापन। इसी प्रकार जब आप नीचे जब काम कर रहे होते हैं तो अचानक स्क्रीन पर एक नीचे विंडो ब्लिंक करने लग जाती है। वो बेसिकली पॉप अंडर एड होता है। हम प्राय देखते हैं कि किसी वेबसाइट को क्लिक करते ही उसके खुलने से पहले कुछ विज्ञापन स्क्रीन पर दिखने लगते हैं या फिर काम करते समय कुछ विज्ञापन अचानक स्क्रीन पर आ जाते हैं। ऐसे विज्ञापनों को पॉप अप विज्ञापन कहा जाता है। इसके विपरीत पॉप अंडर विज्ञापन पहले से खोली हुई वेबसाइट के नीचे एक नई विंडो के साथ प्रदर्शित होते हैं। जैसे ही विज्ञापन प्रदर्शित होते हैं तो इसके संकेत उपभोक्ता को नई विंडो के ब्लिंक करने से मिलने लगते हैं। इसमें एडवेयर सॉफ्टवेयर की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह साइट पर काम करने के दौरान स्वतः विज्ञापन दिखाने वाला सॉफ्टवेयर है। इसमें कुछ सॉफ्टवेयर तो ऐसे होते हैं जो विज्ञापन प्रदर्शित होने के बाद उसकी सूचना विज्ञापनदाता के पास पहुंचा देते हैं ताकि बाद में उपभोक्ता से सीधे संपर्क किया जा सके। अगला प्रकार है फ्लोटिंग एड। जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है, फ्लोटिंग एड वे विज्ञापन होते हैं जो हमारे सामने प्रदर्शित वेब पेज के ऊपर तैरते हुए अर्थात सुपर इम्पोज किए हुए नजर आते हैं। ऐसे विज्ञापन एक निर्धारित समय के बाद या तो अपने आप ओझल हो जाते हैं या फिर उनकी दृश्यता धुंधली पड़ जाती है। अगला प्रकार है एक्सपेंडिंग एड। ऐसे विज्ञापनों में प्रसारित संदेश बार-बार अपना आकार व दृश्य बदलते रहते हैं, इसलिए ये काफ़ी असरकारी होते हैं। ऐसे विज्ञापनों की सबसे बड़ी विशेषता यह होती है कि इनमें विज्ञापनदाता एक ही संदेश को कई प्रकार से प्रस्तुत कर सकता है। अगला प्रकार है ट्रिक बैनर। ट्रिक बैनर एक प्रकार का बैनर एड होता है जिसमें विज्ञापन स्क्रीन एलिमेंट जैसा दिखता है, जैसे कि operating system message, popular application message आदि। ऐसा उपभोक्ताओं को भ्रमित कर उन्हें विज्ञापन पर क्लिक करने के लिए प्रेरित करने हेतु किया जाता है ताकि वह विज्ञापनदाता के संदेश को कम से कम एक बार अवश्य देखे। ऐसे विज्ञापनों में प्राय पहले क्लिक से ही विज्ञापनदाता के बारे में जानकारी नहीं मिलती। ये एक प्रकार से यूजर को लुभाने के लिए तैयार होते हैं। ऐसे विज्ञापनों पर सामान्यतः औसत से अधिक क्लिक दर्ज होते हैं। न्यू मीडिया विज्ञापन का अगला प्रकार है अंतरालीय विज्ञापन। अंतरालीय विज्ञापनों को इंटरप्शन मार्केटिंग यानी व्यवधान मार्केटिंग का ही एक प्रकार माना जाता है। जब कोई यूजर अपनी पसंद की कोई सामग्री वेबसाइट पर ढूंढता है तो उसके द्वारा वांछित वेब पेज के खुलने से पहले जो विज्ञापन अचानक स्क्रीन पर प्रदर्शित होते हैं उन्हें अंतरालीय विज्ञापन कहा जाता है, जैसा कि आप अभी चित्र में देख भी रहे हैं। अगला प्रकार है टेक्स्ट एड। टेक्स्ट एड खासतौर से शब्द आधारित हाइपरलिंक्स को प्रदर्शित करते हैं। ऐसे विज्ञापन वेब पेज पर उपलब्ध सामग्री से मिलते-जुलते भी हो सकते हैं, जिन्हें हाइपरलिंक्स की मदद से पृथक शब्दों अथवा वाक्यांश के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। कई बार ये वेब पेज पर उपलब्ध सामग्री से बिल्कुल भिन्न होते हैं। जैसे ही इस शब्द पर क्लिक किया जाता है तो यूजर सीधे विज्ञापनदाता की वेबसाइट से जुड़ जाता है। ऐसे विज्ञापन ईमेल मार्केटिंग अथवा टेक्स्ट मैसेज मार्केटिंग के माध्यम से भी लक्षित उपभोक्ताओं तक पहुंचाए जाते हैं। ऐसे विज्ञापनों के साथ खास बात यह होती है कि ये अक्सर विज्ञापन ब्लॉक करने वाले सॉफ्टवेयर की पकड़ में नहीं आते।
अगला प्रकार है पेड सर्च। यह ऑनलाइन विज्ञापन का ऐसा प्रकार है जिसमें भुगतान करने वाले विज्ञापनदाताओं को कुछ चुनिंदा कीवर्ड्स की मदद से प्रायोजित परिणाम में शामिल कर लिया जाता है। चूँकि ऐसे विज्ञापनों में कीवर्ड्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, इसलिए विज्ञापनदाता अपने संदेश या उत्पाद से जुड़े चुनिंदा शब्दों को नीलामी में खरीद लेते हैं। ऐसे प्रत्येक शब्द की कीमत के साथ-साथ नीलामी में समय, भाषा, भौगोलिक क्षेत्र तथा दूसरे अनेक नियंत्रक भी शामिल होते हैं। आधुनिक सर्च इंजन ऐसे प्रायोजित शब्दों की भिन्न-भिन्न प्रकार से रैंकिंग भी करते हैं। सोशल मीडिया मार्केटिंग बहुत पॉपुलर प्रकार है न्यू मीडिया विज्ञापन का। इसमें लक्षित उपभोक्ताओं तक अपना संदेश पहुंचाने के लिए विज्ञापनदाता आजकल सोशल मीडिया का भी भरपूर उपयोग कर रहे हैं। बहुत सी कंपनियां अपने उत्पाद को प्रचारित करने अथवा किसी खास ऑफर के बारे में उपभोक्ताओं को जानकारी देने के लिए अलग-अलग प्रकार की जानकारी सोशल मीडिया साइट्स पर पोस्ट करती रहती हैं। Facebook, Twitter, Google plus, Google Scholars, LinkedIn आदि पर विज्ञापनों की भरमार तो है ही, साथ ही इनके माध्यम से उत्पादक अपना माल सीधे उपभोक्ताओं को ऑनलाइन बेचते भी हैं। यह कारोबार बहुत तेजी से बढ़ रहा है। अगला बहुत पॉपुलर प्रकार है मोबाइल विज्ञापन। आजकल यह बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। विज्ञापन का यह बहुत तेज़ी से उभरता हुआ माध्यम है। जैसे जैसे स्मार्टफोन, फीचर फ़ोन तथा टैबलेट कंप्यूटर्स की संख्या बढ़ रही है, वैसे वैसे मोबाइल विज्ञापन की पहुंच तथा असर बहुत बढ़ रहा है। इसमें एसएमएस विज्ञापन, मोबाइल विज्ञापन आदि शामिल हैं। मोबाइल एडवर्टाइजिंग के तेज़ी से बढ़ने के और भी कई कारण हैं। न केवल स्मार्टफोन की संख्या बढ़ रही है, बल्कि कनेक्टिविटी स्पीड बढ़ने से रिच मीडिया विज्ञापन भी तीव्र गति से फ़ोन पर ही देखे जा सकते हैं। दूसरे, फ़ोन की स्क्रीन के रेजोल्यूशन में अप्रत्याशित सुधार हुआ है। तकनीक में सुधार से अभिभूत इंटरेक्टिव एडवर्टाइजिंग ब्यूरो का अनुमान है कि आने वाले दिनों में मोबाइल विज्ञापन बाजार में तीव्र उछाल आएगा। इसका अनुमान इस एक तथ्य से भी लगाया जा सकता है कि जनवरी से जून 2014 के बीच फेसबुक की विज्ञापन आमदनी में पिछले साल की तुलना में सड़सठ प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई। इसमें बासठ प्रतिशत आय मोबाइल विज्ञापन से हुई, जो पिछले साल की तुलना में इकतालीस प्रतिशत अधिक थी। न्यू मीडिया विज्ञापन का अगला प्रकार है ईमेल विज्ञापन। आजकल ईमेल का विज्ञापन के लिए खूब इस्तेमाल हो रहा है। प्रत्येक ईमेल धारक के खाते में प्रतिदिन बड़ी संख्या में विज्ञापन संदेश वाले ईमेल आते हैं। चूँकि ऐसी ज़्यादातर मेल स्पैम बॉक्स में चली जाती हैं, इसलिए कंपनियां आजकल ऐसे भ्रामक नाम से ईमेल भेजती हैं जो सीधे ईमेल खाता धारक के इनबॉक्स में पहुंच जाती है। जीमेल ने तो अब ऐसी ईमेल को स्पैम के अलावा सोशल प्रमोशनल अपडेट्स व फोरम नाम से अलग अलग भागों में वर्गीकृत किया है, जिसमें ईमेल संबंधित वर्ग में पहुँच जाती है और उपभोक्ताओं को सुविधा रहती है। आजकल ऐसा भी देखने में आता है कि आप अपनी ईमेल में जो संदेश भेजते हैं अथवा प्राप्त करते हैं, उसका विश्लेषण कर उस संदेश के अनुरूप भी कुछ विज्ञापन ईमेल पर प्रदर्शित कर दिए जाते हैं। न्यू मीडिया विज्ञापन का अगला महत्वपूर्ण प्रकार है चैट एडवर्टाइजिंग। स्टैटिक मैसेजिंग के विपरीत चैट एडवर्टाइजिंग में यूजर्स को रियल टाइम संदेश प्रदान किए जाते हैं। यह लाइव चैट सॉफ्टवेयर द्वारा या कुछ वेबसाइट पर लगी ट्रैकिंग एप्लीकेशंस की मदद से किया जाता है। इसमें वेबसाइट पर बैठा हुआ ऑपरेटर उपभोक्ताओं को उत्पाद से संबंधित जानकारी बिना मांगे ही दे देता है। वैसे तो यह ईमेल विज्ञापन का ही एक लघु रूप है, लेकिन अलग इसलिए है क्योंकि यह उपभोक्ताओं के सामने उपस्थित होता है, न कि उसके इनबॉक्स में पड़ा रहता है। अगला प्रकार है online classified advertising. Online classified advertising में अलग अलग प्रकार के उत्पाद अथवा सेवाओं से संबंधित विज्ञापन वेबसाइट पर प्रदर्शित किए जाते हैं। इसमें online job, online real estate, online yellow pages, online नीलामी आदि से जुड़े विज्ञापन रहते हैं। क्रेगलिस्ट ऑनलाइन क्लासिफाइड विज्ञापन उपलब्ध कराने वाली दो प्रमुख कंपनियाँ हैं। अगला प्रकार है एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग में विज्ञापनदाता अपने लिए संभावित उपभोक्ताओं का पता लगाने के लिए थर्ड पार्टी यानी किसी तीसरे व्यक्ति अथवा कंपनी की मदद लेता है। थर्ड पार्टी उनके लिए जो काम करती है उसका उसे भुगतान किया जाता है। एफिलिएट मार्केटर्स अपने नेटवर्क से उपभोक्ताओं को लुभाने के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के संदेश प्रसारित करते हैं और जैसे ही कोई उपभोक्ता उनके जाल में फंसकर उत्पाद के प्रति रुझान प्रदर्शित करता है तो उसके बदले में थर्ड पार्टी को कमीशन मिलता है। उपभोक्ता की तरफ से मिलने वाला यह रुझान कंपनी को ईमेल भेजना, फ़ोन करना, ऑनलाइन फॉर्म भरना अथवा सामान खरीदने के लिए ऑनलाइन ऑर्डर देना आदि किसी भी प्रकार का हो सकता है। कुछ चर्चित एफिलिएट मार्केटर्स हैं Google AdWords, Big Network, Infolinks, seven Up, AdRoll आदि। न्यू मीडिया विज्ञापन का अंतिम प्रकार है कंटेंट मार्केटिंग। यह विज्ञापन का ऐसा तरीका है जिसमें उपभोक्ताओं को रिझाने के लिए उत्पाद से संबंधित जानकारी ब्लॉग, समाचार, वीडियो, श्वेत पत्र, ई पुस्तक, इन्फोग्राफ, केस स्टडीज आदि की मदद से दी जाती है। चूँकि इसमें ज़्यादातर लिखित सामग्री का प्रयोग होता है, इसलिए इसे कंटेंट मार्केटिंग कहा जाता है। न्यू मीडिया विज्ञापन से जुड़ी अन्य जानकारियाँ हम इससे जुड़े अगले वीडियो लेक्चर्स में प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।